जय श्री राम के नारों की गूंज, विधानसभा में आया UCC, विपक्ष में मचा हड़कंप, UCC से क्या बदलेगा? नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। Uttarakhand विधानसभा में मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami ने समान नागरिक संहिता को लेकर बिल पेश कर दिया है, यानी UCC पेश कर दिया है। अब इसको लेकर विधानसभा में चर्चा होगी, इसके बाद बिल पर वोटिंग होगी। विधानसभा में UCC बिल पास होने के बाद विधेयक बन जाएगा और फिर इस विधेयक को राज्यपाल के पास भेजा जाएगा। इस बिल में सभी धर्मों और सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है। UCC पर ड्राफ्ट लाने वाला Uttarakhand देश का पहला राज्य है। जैसे ही सीएम धामी ने UCC विधेयक को सदन के पटल पर रखा, वैसे ही पूरे विपक्ष में हड़कंप मच गया। Uttarakhand UCC में लिव इन पर रहने वालों के लिए सेल्फ डिक्लेरेशन, संपत्ति में महिलाओं को समान अधिकार, शादी पंजीकरण अनिवार्य आदि मुद्दों को शामिल किया गया है। तो आज बात होगी UCC बिल पर, बात होगी विपक्षियों में मचे हंगामे की। तो चलिए शुरू करते हैं। Uttarakhand विधानसभा में विपक्ष की ओर से हंगामा देखा गया। विपक्षी दलों के विधायक और नेता हाथों में तख्तियां लेकर पहुंचे। वो सरकार पर सभी वर्गों के हितों की अनदेखी का आरोप लगा रहे थे और ये हंगामे की वजह है UCC, uniform civil code. CM Pushkar Singh Dhami UCC bill विधानसभा में पेश करने के लिए घर से निकले। UCC बिल को पेश करने के लिए सीएम धामी भारत का संविधान लेकर निकले दिखाई दिए। फिर मुख्यमंत्री धामी ने विधानसभा में UCC पेश करते ही यहां मौजूद विधायकों ने वंदे मातरम और जय श्री राम के नारे लगाए। इस विधेयक पर चर्चा के लिए दोपहर के भोजन के बाद का समय तय किया गया। विधानसभा में इस पर अब दोपहर दो बजे चर्चा हुई। विधानसभा में बिल पेश करने से पहले विपक्षी दलों ने हंगामा किया और बिल पर चर्चा करने की मांग की। मंगलवार का दिन Uttarakhand विधानसभा के लिए ऐतिहासिक बन गया है। Uttarakhand विधानसभा देश की पहली विधानसभा बन गई है जहां समान नागरिक संहिता विधेयक पर चर्चा हो रही है। देश में समान नागरिक संहिता लागू करने की बात भारतीय जनता पार्टी के शुरुआती घोषणा पत्रों में से एक रही है। Uttarakhand विधानसभा में इसकी शुरुआत होने वाली है। Uttarakhand Uniform Civil Code की तर्ज पर कई अन्य प्रदेशों यानी कि राज्यों में भी Uniform Civil Code लागू किया जा सकता है।
Uttarakhand की Pushkar Singh Dhami सरकार इस मामले में रिकॉर्ड बनाने में सफल रही है। Uniform Civil Code लागू होने से धार्मिक आधार पर मिलने वाली स्वतंत्रता लोगों से छीन जाएगी। भारतीय जनता पार्टी के प्रावधान सभी वर्गों पर एक समान लागू होंगे। Uttarakhand ऐसा करने वाला पहला राज्य बनने जा रहा है जहां विधानसभा में UCC का कानून लाया जा रहा है। सूत्रों का कहना है कि मसौदे में 400 से अधिक धाराएं शामिल हैं, जिसका लक्ष्य पारंपरिक रीति रिवाजों से उत्पन्न उत्पन्न होने वाली विसंगतियों को खत्म करना है। Uttarakhand विधानसभा में UCC विधेयक पास होने के बाद कानून बन जाएगा। आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं कि ये बिल पास होने से क्या होगा और क्या नहीं बदलेगा। आपको बता दें कि UCC के तहत सभी धर्मों में लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र 18 साल की होगी। पुरुष महिला को तलाक देने के लिए समान अधिकार मिलेगा। लिव इन रिलेशनशिप डिक्लेयर करना जरूरी है। लिव इन में रजिस्ट्रेशन कराने नहीं पर छह महीने की सजा होगी। लिव इन में पैदा बच्चों को संपत्ति में समान अधिकार है। महिला के दोबारा विवाह में कोई शर्त नहीं है। अनुसूचित जनजाति दायरे से बाहर है। बहु विवाह पर रोक। पति या पत्नी के जीवित रहते दूसरी शादी नहीं हो सकती। शादी का रजिस्ट्रेशन जरूरी, बिना रजिस्ट्रेशन सुविधा नहीं है। उत्तराधिकारी में लड़कियों को बराबर का हक मिलेगा। UCC लागू तो क्या होगा? हर धर्म में शादी तलाक के लिए एक ही कानून होंगे। जो कानून हिंदुओं के लिए वही दूसरों के लिए भी है। बिना तलाक एक से ज्यादा शादी नहीं कर पाएंगे। मुसलमानों को चार शादी करने की छूट नहीं रहेगी। UCC से क्या नहीं बदलेगा? धार्मिक मान्यताओं पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। धार्मिक रीति रिवाज पर असर नहीं है। ऐसा नहीं है कि शादी पंडित या मौलवी नहीं कराएंगे। खान पान, पूजा इबादत, वेशभूषा पर प्रभाव नहीं है। सीएम धामी ने कहा कि Uttarakhand की देवतुल्य जनता से जो वादा किया था उसे पूरा करने का समय आ गया है। कहा कि UCC को कानून के रूप में जल्द ही Uttarakhand में लागू किया जाएगा। वहीं आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव में सीएम धामी ने UCC लागू करने की घोषणा की थी। उधर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष यशपाल आर्य ने कहा कि सरकार की मंशा पर संदेह है। बिल की कॉपी आधी अधूरी मिली है। अब दो बजे इस पर चर्चा भी होनी है। ऐसे में इतने देर में क्या चर्चा करेंगे और क्या पढ़ेंगे। वहीं आपको बता दें कि इस बिल को पास कराने के लिए भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी के पास पर्याप्त बहुमत है। प्रदेश के विधानसभा में बीजेपी के पास सैंतालीस और कांग्रेस के पास 19 सीटें हैं। इस बहुमत के साथ धामी सरकार को बिल पास कराने में अधिक दिक्कत नहीं होगी। वहीं बिल पेश होते ही विधानसभा अध्यक्ष रितु खंडूड़ी ने सदस्यों से इस पर राय मांगी। सदस्यों ने जय श्री राम और भारत माता की जय के नारे के साथ बिल का समर्थन किया। वहीं एक आवाज ना की भी आई। इसके बाद विधानसभा की कार्यवाही को दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया था।
Uttarakhand विधानसभा में UCC बिल को पेश किए जाने के बाद राजनीतिक बयान आने लगे। धामी सरकार में मंत्री धन सिंह रावत ने कहा कि लोगों की भावनाओं के अनुरूप UCC बिल विधानसभा में पेश कर दिया गया है। कांग्रेस के विरोध पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने विरोध की राजनीति शुरू कर दी है, हमेशा उनकी सरकार की योजनाओं का विरोध कर रही है। वहीं समाजवादी पार्टी सांसद एस टी हसन ने Uniform Civil Code का विरोध किया। उन्होंने कहा कि कुरान के खिलाफ आने वाली किसी भी कानून का विरोध करेंगे। हम कुरान को मानने वाले लोग हैं, इसका किसी भी स्थिति में समर्थन नहीं किया जाएगा। वहीं Uttarakhand विधानसभा में UCC बिल लागू किए जाने के बाद सीएम Pushkar Singh Dhami ने एक्स पर पोस्ट कर खुशी जाहिर की है। उन्होंने लिखा कि वो ऐतिहासिक क्षण निकट आने वाला है जब विधानसभा में ये बिल पास होकर कानून का रूप लेगा। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने पूरी जिम्मेदारी के साथ समाज के सभी वर्गों को साथ लेते हुए समान नागरिक संहिता का विधेयक विधानसभा में पेश कर दिया है। देवभूमि के लिए वो ऐतिहासिक क्षण निकट है जब Uttarakhand प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन एक भारत श्रेष्ठ भारत का मजबूत आधार स्तंभ बनेगा। वहीं लंच के बाद Uttarakhand विधानसभा का सत्र दोबारा शुरू हुआ। विधानसभा अध्यक्ष के आते ही कांग्रेस के विधायकों ने हंगामा शुरू कर दिया। हरिद्वार के नेता किसानों के बिल का भुगतान को लेकर वेल पर आकर बैठ गए। उन्होंने अपने हाथ में बैनर ले रखे थे। वहीं इस विधेयक की Uttarakhand विधानसभा के विशेष सत्र में पेश किया गया है। ये सत्र सोमवार 5 फरवरी 2024 से चालू हुआ है और इसका अवसान गुरुवार 8 फरवरी 2024 को होगा। इस विधेयक को रविवार 4 फरवरी 2024 को Uttarakhand की कैबिनेट ने अपनी मंजूरी प्रदान की थी। विधेयक का ड्राफ्ट एक पांच सदस्यीय पैनल ने 2 फरवरी को Uttarakhand सरकार को सौंपा था। ये पांच सदस्यीय पैनल इस विधेयक की बारीकियों को समझने और उसे मूर्त रूप देने के लिए बनाया गया था। इसकी अध्यक्षता सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज रंजना देसाई कर रही थी। इस विधेयक को पेश करने के साथ ही Uttarakhand देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां आजादी के बाद Uttarakhand देश के UCC लागू करने वाला पहला राज्य बना है। हालांकि पुर्तगाली शासन के दिनों से गोवा में भी UCC लागू है। संविधान में गोवा को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया है। गुजरात और असम के साथ साथ देश के कई बीजेपी शासित राज्यों ने Uttarakhand UCC को एक मॉडल के रूप में अपनाने की इच्छा जाहिर की है। इस विधेयक में 400 से ज्यादा प्रावधान किए गए हैं। शादी से लेकर लिव इन रिलेशन तक पर सख्त नियम बनाए गए हैं। हालांकि इस विधेयक में जो विशेष प्रावधान किए गए हैं उन्हें लेकर विवाद खड़ा हो सकता है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का मानना है कि मुसलमानों पर यह कानून हम पर थोपने की तरह है। अगर इसे लागू किया जाता है तो मुस्लिमों के कई अधिकार खत्म हो जाएंगे, जैसे तीन शादियों का अधिकार नहीं रहेगा, शरीयत के हिसाब से संपत्ति का बंटवारा नहीं होगा। बताते चले कि Uttarakhand में UCC कानून बनाना बीजेपी का चुनावी घोषणा पत्र वाला वादा था। धामी सरकार ने जन आकांक्षाओं के मुताबिक वो कानून बना दिया है। अब केंद्र सरकार की ओर से भी कहा जा रहा है कि विधि आयोग की रिपोर्ट के बाद इस दिशा में विचार किया जाएगा। देश के 22वें विधि आयोग ने पिछले साल UCC पर सार्वजनिक और धार्मिक संगठनों से अपनी राय देने के लिए कहा था। फिलहाल देश में सभी नागरिकों के लिए एक समान आपराधिक संहिता है, लेकिन समान नागरिक कानून नहीं है। दरअसल Uniform Civil Code संविधान के अनुच्छेद 44 के तहत आता है। इस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य पूरे भारत में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। इसी अनुच्छेद का हवाला देकर देश में UCC लागू करने की मांग उठ रही है। लोगों का तर्क है कि इस कानून के लागू होने से जनसंख्या वृद्धि रोकने में मदद मिलेगी। वहीं बीजेपी को लेकर देखा जाए तो UCC पार्टी के प्राथमिक मुद्दों में शामिल रहा है। बीजेपी के जो तीन प्रमुख मुद्दे रहे हैं, उसमें दो मुद्दे राम मंदिर का निर्माण और जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने का वादा पूरा हो गया है। अब सिर्फ UCC ही बाकी रह गया है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।